Defence and space news TV में आपका स्वागत है। आज डिफेंस डिस्कस की ये एपिसोड में बात करेंगे Tejas MK2 fighter aircraft की privatization के बारे में और इसके साथ ही बात करेंगे इंडियन डिफेंस इंडस्ट्री कॉरिडोर के ऊपर। लेकिन ये एपिसोड शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर अभी तक ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाकर प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक देना मत भूलिएगा, क्योंकि ये एक माध्यम है जिसके मदद से प्रेरणा मिलता है और आपके लिए हर रोज अच्छा अच्छा एपिसोड लाने का कोशिश करता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड। तो जैसा ही आप सभी को मालूम होगा कि भारत के पास फिलहाल 32 से 33 स्क्वाड्रन फाइटर एयरक्राफ्ट मौजूद है और भारत को 2 फ्रंट वार लड़ने के लिए मिनिमम 42 स्क्वाड्रन की जरूरत है। लेकिन भारत की स्क्वाड्रन संख्या बढ़ने के बजाय बहुत तेजी से घटने का संभावना है, क्योंकि 1960s का रशिया में MiG-21 कुछ ही सालों में रिटायर कर दिया जाएगा और इसके बाद मिराज 2000 और जैगुआर को भी रिटायर कर दिया जाएगा। हाल ही में मिराज 2000 का एक एक्सीडेंट हुआ है और इसके कारण 2 पायलट का मौत हो चुका है। तो आप समझ सकते हैं कि ये सभी फाइटर एयरक्राफ्ट का बहुत दिन तक सर्विस में नहीं रखा जा सकता है। और ये दो मीडियम वेट एयरक्राफ्ट की जगह में शामिल होगा Tejas Mk2 जो अंडर डेवलपमेंट स्टेज में है, और मिराज 2000 और जैगुआर ज्यादा से ज्यादा 2030 तक इंडियन एयरफोर्स में शामिल रहेगा। उसके बाद इंडियन एयरफोर्स की स्क्वाड्रन संख्या बहुत तेजी से नीचे चला जाएगा। तो ऐसा ना हो, इसलिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने यह चाहता कि इंडियन एयरफोर्स में Tejas Mk2 को शामिल कर दिया जाए। लेकिन बात यह है कि Tejas Mk2 फिलहाल अंडर डेवलपमेंट स्टेज में है और पहला प्रोटोटाइप आने में 2 से 3 साल लग सकता है। उसके बाद क्लियरेंस मिलेगा, फिर एयरक्राफ्ट का मैन्युफैक्चरिंग का काम शुरू होगा। ये प्रोसेस के लिए 5 साल कम से कम लग सकता है। अगर सब कुछ सही चले तो 2026 में मैन्युफैक्चरिंग का काम शुरू होगा। तो फिर 6 साल में कम से कम 100 Tejas Mk2 को बनाना पड़ेगा। लेकिन HAL अभी 8 से 10 Tejas Mk1 एक साल में मैन्युफैक्चर करता है, जो देखा जाए तो बहुत ही कम है। तो 100 तेजस बनाने के लिए कम से कम 10 साल लग जाएगा। तो भारत प्रॉब्लम में आ सकता है अगर वार सिचुएशन क्रिएट हो जाए तो। इसलिए ministry of defence Tejas Mk2 को privatization करने के लिए सोच रहा है। इसके ऊपर अभी बात चल रहा है। और इसके साथ HAL का प्रोजेक्ट डिले को लेकर थोड़ा बहुत नाराज है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। ये एक कारण हो सकता है कि Tejas Mk2 को privatization करने के लिए और प्रोडक्शन रेट को बढ़ाने के लिए privatization बहुत ही जरूरी है। और इसके साथ ही HAL को रिसर्च एंड डेवलपमेंट में ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। लेकिन Tejas Mk2 का अभी तक privatization के ऊपर भारत सरकार द्वारा कोई भी डिसीजन नहीं लिया गया है। और इसके ऊपर आपका क्या राय है, आप नीचे कमेंट बॉक्स से जाके कमेंट करके बता सकते हैं।
और अभी बात करेंगे इंडियन डिफेंस इंडस्ट्री कॉरिडोर के बारे में। आप तो जानते ही है कि भारत दूसरे देश से डिफेंस इक्विपमेंट को इंपोर्ट करता है और भारत डिफेंस इक्विपमेंट इंपोर्ट करने में पहला स्थान में है, क्योंकि भारत में डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट बहुत ही कम है और इसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं है। तो इसको बदलने के लिए भारत दो नया डिफेंस कॉरिडोर बनाने का काम कर रहा है। पहला defence industry corridor south India में बन रहा है। चेन्नई बेंगलोर इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के रूप पे भारत का पहला डिफेंस इंडस्ट्री कॉरिडोर बनाया जाएगा। तमिलनाडु में 5 जगह में ये प्लान लगाया जाएगा और डिफेंस इंडस्ट्री को एक नया रूप दिया जाएगा। और ये 5 जगह है चेन्नई, हाउसोर, कोयम्बतूर, सालेम और तिरुचिरापल्ली में। इसमें HAL, BEL यानी भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड जैसा कंपनी भी शामिल होगी। GMR construction group भी अपना डिफेंस प्लान को लगाने का बात कर रहा है और ये प्रोजेक्ट अभी इनिशियल स्टेज में है, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट ने इसको फास्ट ट्रैक प्रोजेक्ट में डाल दिया है। और दूसरा प्रोजेक्ट यूपी में बन रहा है। इसमें 6 जगह पे प्लांट को लगाया जाएगा और उन 6 जगह है लखनऊ, आगरा, इलाहाबाद, कानपुर और झांसी। ये डिफेंस कॉरिडोर के लिए 20,000 करोड़ की इन्वेस्ट किया जाएगा और ये प्रोजेक्ट को फास्ट ट्रैक प्रोजेक्ट में डाला गया है, यानी ये प्रोजेक्ट को जल्द से जल्द खत्म किया जाएगा। आज के डिफेंस डिस्कस में बस इतना ही। और आकाश पांडे ने कमेंट किया था कि ये एपिसोड बनाने के लिए, thank you आकाश आपका कमेंट के लिए। और काफी सारे अच्छे अच्छे एपिसोड के ऊपर कमेंट मिल चुका है, लेकिन हम एक दिन में एक ही एपिसोड बनाते हैं, तो इसलिए धीरे धीरे सभी का कमेंट के ऊपर ही एपिसोड आएगा। तो देखते रहिए defence and space news TV. और अभी तक ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक देना मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।